Welcome to my YouTube page. तो इस वीडियो में आज मैं Waste cardboard का इस्तेमाल करके बहुत ही बढ़िया सा showpiece बनाने वाली हूँ, जो कि बहुत ही इजी है। तो यहाँ पर मैंने एक cardboard का टुकड़ा ले लिया है और उसके ऊपर मैंने सर्कल ड्रॉ किया है। फिर उसको इस तरीके से कट करके रख लिया है सर्कल शेप का। और ये जो लेस है ना, ये था मेरे पास, इसको मैंने इसके ऊपर लपेट दिया है और इसके बाद यहाँ पर मैंने इसको ग्लूगन से चिपका दिया है। नेक्स्ट स्टेप में जो वाटर बॉटल है उसको लिया है मैंने, एम्प्टी वाटर बॉटल को, और उसके बाद इसको रख करके इस cardboard पे फिर मैंने सर्कल शेप ड्रॉ कर लिया है ताकि जो शेप है वो परफेक्ट आए। अब मुझे ब्लू कलर का पेपर इस cardboard के टुकड़े के ऊपर पेस्ट करना है, तो वहाँ पर मैंने इस तरह से इंस्ट्रक्शन दिखाया है मैंने वीडियो में, इस तरीके से किया है ताकि ये एकदम से राउंड शेप आएगा पेपर का, बिल्कुल गोल सा शेप आएगा। फिर उसके बाद जो अगला स्टेप है उसमें मैंने एक छोटा सा ब्लू कलर का पेपर लेकर के जो बैक साइड से cardboard दिख रहा था उसको ढकने के लिए चिपका दिया है। और फिर ये देखिए बॉटल के बेस में मैंने इस cardboard को लगा दिया है और इसलिए मैंने इसका पहले ही नाप लेकर के कट किया था। उसके बाद मैंने यहाँ पर कुछ ग्लिटर शीट लिया है, ब्लू कलर का ग्लिटर शीट है ये, और उसको मैंने छोटे-छोटे टुकड़े में कट करके फिर बॉटल के ऊपर चिपका लिया है एक प्यारा सा सुंदर सा लुक देने के लिए। और नेक्स्ट जो स्टेप है उसमें मैंने रेड कलर का ग्लिटर शीट लिया है फिर से, और उसको मैंने बेस में, जो ये बॉटल का बेस है ना, उसमें मैंने इसको चिपका दिया है ग्लूगन से सब कुछ कर। अगले स्टेप में येलो कलर का क्राफ्ट पेपर लिया है मैंने और उसका मैंने छोटा-छोटा टुकड़ा चार पीस में डिवाइड कर दिया था ए फोर साइज़ के पेपर को। और उसके बाद इसमें से मैंने इस तरह का फ्लावर शेप काट लिया है जो कि मैंने वीडियो में दिखाया है हर स्टेप को। आप आसानी से स्टेप फॉलो करके ये फ्लावर बना सकते हैं। सीज़र का इस्तेमाल करके मैंने थोड़ा सा थ्री डी लुक देने का कोशिश किया है फ्लावर को, ताकि वो एकदम से रियल रोज़ वाला जो लुक है वो आ जाए यहाँ पर। और पहले ही मैंने पिंक कलर के चार पांच फ्लावर बनाकर रख लिया था, तो यहाँ पर सारे फ्लावर को मैंने राउंड शेप के ऊपर असेंबल कर दिया है। अगले स्टेप में मैं लीफ बनाने वाली हूँ। यहाँ पर जो रोज़ का लीफ होता है ना, रियल का, उस तरह का मैंने यहाँ पर ट्राई किया है एग्जैक्टली बनाने का। और सारे लीफ को फ्लावर के साथ असेंबल कर देंगे। फिर यहाँ पर छोटा-छोटा राउंड शेप का cardboard लिया है और उसको पिंक कलर के पेपर के ऊपर मुझे पेस्ट करना है, तो इसलिए मैंने इसको रख करके कट कर लिया है। और अब यहाँ पर गम के हेल्प से इसको पेस्ट कर देंगे। यहाँ पर ग्लू गन का इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि ग्लू गन रबर होता है उसमें और वो एकदम से प्लेन लुक नहीं आएगा। फिर मैंने यहाँ पर बॉटल के कैप के ऊपर इस तरीके से ग्लिटर शीट को चिपका लिया है और वुलन को जो है वो मैंने बीच में होल्ड करके इस तरीके से पेस्ट कर दिया है। फिर यहाँ पर मेरे पास कुछ पॉम पॉम पड़ा हुआ था तो उस बॉटल के अंदर मैंने डाल दिया है। हर कलर का पॉम पॉम बहुत ही सुंदर सा प्यारा सा लुक दे रहा है। और जो राउंड कलर का, राउंड पिंक कलर का cardboard था उसको मैंने लेकर के लेस चिपका दिया है बेस के लिए। और फिर मैंने सारी चीज़ों को इस तरीके से असेंबल किया है। फिर एक प्यारा सा फ्लावर लगा दिया है बेस पे और ये प्यारा सा सुंदर सा showpiece बनकर तैयार हो गया है। तो दोस्तों कैसा लगा ये वाला वीडियो ये ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। यहाँ पर अगले वीडियो में मैं एक यूनिक सा क्राफ्ट बनाने वाली हूँ। यहाँ पर मैंने एक बहुत ही सुंदर सा फादर्स डे थीम पर greeting card बनाया है because Fathers Day upcoming है अभी। तो यहाँ पर मैंने पेपर ले लिया है लाइट पिंक कलर, उसको मैंने फोल्ड किया है इस तरीके से। फिर डार्क पिंक पेपर को चिपका दिया है, जैसा कि इंस्ट्रक्शन में मैंने दिखाया है वीडियो में। आप इसको फॉलो कर सकते हैं बनाने के लिए। और उसके बाद इनर पार्ट जो है greeting card का, उसको मुझे डेकोरेट करना है। तो यहाँ पर उसके लिए मैंने ब्लू कलर का क्राफ्ट पेपर लिया है और उसको एग्जैक्टली जो साइज़ है उसके हिसाब से कट करके पेस्ट कर दिया है। फिर यहाँ पर एक राउंड शेप चाहिए, जिसके लिए मैंने एक ढक्कन लिया है और फिर यहाँ पे राउंड शेप कट कर लिया है। लाइट पिंक और डार्क पिंक दोनों कलर की चाहिए होगी और दोनों को पेस्ट कर लिया है यहाँ पे। फिर नेक्स्ट स्टेप में ब्लैक कलर का पेपर ले लिया है और उसके ऊपर मैंने छोटा सा इस तरीके का शेप बना लिया है और उसको फिर यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। फिर यहाँ पर मैं हैप्पी फादर्स डे लिखने वाली हूँ और आप चाहे तो जैसे मैंने लाइट पिंक और यहाँ पर डार्क पिंक का इस्तेमाल किया है तो आप यहाँ पर ब्लू, डार्क ब्लू और लाइट ब्लू ये कलर भी बहुत प्यारा लगता है। आप इस दोनों कलर का इस्तेमाल करके भी इस greeting card को बना सकते हैं। फिर एक छोटा सा हार्ट शेप बना लिया है, उसको चिपका दिया है और अब सारी चीज़ों को जो greeting card मैंने बनाया था उसके ऊपर पेस्ट कर दिया है। फिर यहाँ पर वाइट कलर का सिल्वर सिल्वर कलर का ग्लिटर शीट लिया है और उसको मैंने कट किया है छोटे छोटे डॉट्स में और फिर सबको यहाँ पर चिपका रही हूँ। ये जो greeting card है उन सब के ऊपर पेस्ट कर दिया है गम के हेल्प से। फादर्स डे में आप इस greeting card को बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। तो मैंने जो सारे डॉट्स हैं उसके ऊपर ग्लिटर शीट को चिपका दिया है। नेक्स्ट स्टेप में मैंने ब्लैक कलर का पेपर ले लिया और उसको इस तरीके से फोल्ड कर दिया है। जो शर्ट का शेप होता है वो मैंने यहाँ पर ट्राई किया है। एक you can see कि यहाँ पर मैंने शर्ट बनाने की कोशिश की है। तो फिर यहाँ पर इनर पार्ट में मैंने वाइट कलर के पेपर को लिया है, जिसमें कि कॉलर अभी बना रही हूँ मैं, और फिर इन सबको लेकर के चिपका दूँगी। यहाँ पर टाई बनाया है, छोटा सा टाई ड्रॉ कर लिया है रेड पेपर पे, और फिर इसको बहुत ही सावधानी से कट कर लेंगे ताकि ये प्रॉपर शेप में हो। और सारी चीज़ों को असेंबल करना है।
तो पहले ब्लैक कलर का जो है उसके अंदर यहाँ पर मैंने इस शर्ट और टाई को पेस्ट किया है। फिर बटन का जो शेप है वो मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर दिया है। फिर मैंने यहाँ पर जो मैसेज है उसको लिख दिया है। आप चाहे तो कुछ और मैसेज यहाँ पर लिख सकते हैं। फिर सारी चीज़ों को असेंबल कर दिया है और ये फाइनल greeting card जो है वो रेडी हो गया है। बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा ग्रीटिंग greeting card है। तो थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए, और ये वीडियो कैसा लगा वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो।